मैं सैटरडे को 7 बजे इंस्टाग्राम पे लाइव आऊंगी। जितने भी कोविड पेशेंट, जितने भी देश की जनता, इंडिया में, इंडिया के बाहर लोग हैं, उनके लिए सबके लिए प्रार्थना करूंगी, भजन गाऊंगी परमेश्वर के। मेरी सुन लो, मेरा परमेश्वर सच्चा है, वह आपके घर में से कोविड भगा देगा।
एक मशहूर कहावत है, 100 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। लेकिन हमारी ये बिल्ली थोड़ी सी ऊट पटांग है, यानी आइटम और ड्रामा कैट है। तो ये बिल्ली हज को नहीं, 4 बड़े बिलाऊ और 1800 छोटे मोटे चूहे खाकर आजकल चंगाई के लिए ईसाइयों के वेटिकन को चली है।
मुझे कोरोना नहीं हो सकता, मुझे कभी नहीं होगा, क्योंकि मेरे शरीर में मेरे यीशु का पवित्र लहू है, इसलिए मुझे कोरोना और मेरी फैमिली को नहीं हो सकता।
नमस्कार दोस्तों, रंग दे बसंती में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं rajeev choudhary. ये जो अपनी रगों में jesus का खून होने का दावा कर रही है, इसे लोग ड्रामा क्वीन Rakhi Sawant कहते हैं। मतलब एक नंबर की नौटंकी बात। कभी मीका सिंह इसका चीरहरण कर देता है तो कभी फिल्म अभिनेत्री Tanushree Dutta इसका रेप कर देती है। बॉलीवुड में इसे काम मिल नहीं रहा तो कैमरे की भूखी ये ड्रामा कैट आए दिन कभी पीपीई किट पहनकर सब्जी खरीदती पाई जाती है तो कभी सैनिटाइजर को लेकर लोगों को सैनिटाइज करती रहती है। कभी कहती है ऐसा बेली डांस करूंगी कोरोना देश से भाग जाएगा, तो कभी कत्थक नृत्य से, तो कभी बाइबिल उठाकर कोरोना को भगाने लगती है।
सारा पूरा अपना बिल्डिंग हिला दूंगी आज मैं। पूरा बिल्डिंग में जितना भी सबको कोरोना होगा सबका ठीक हो जाएगा। मैं घर में ही बेली डांस शुरू कर दूंगी। दोस्तों मैं प्रार्थना कर रही हूँ आप सबका कोरोना ठीक हो जाए यीशु नासरी के नाम में। यहोवा परमेश्वर हमारे पापों को क्षमा करे। और एक भजन गाती हूँ प्रभु का। ऐ दुनिया के लोगों।
अभी हाल ही में कई मीडिया ग्रुप्स ने राखी की यह बकवास छापी जिसमें कह रही है कि मुझे कोरोना नहीं हो सकता, मुझे कभी नहीं होगा क्योंकि मेरे शरीर में jesus का लहू है। अब ये अपने शरीर में jesus का खून कहाँ से लाई, ये भी जांच का विषय है। संभव ना हो सके तो इसके खून की वैक्सीन बनाकर इटली, रोम और अमेरिका जरूर भेज देनी चाहिए। साथ ही हो सके तो इसके खून की एक वैक्सीन पोप को भी लगा देनी चाहिए, क्योंकि वो भी पिछले दिनों कोरोना से संक्रमित हुए थे। साथ ही मार्च 2020 तक 50 बड़े पादरी यूरोप में कोरोना से मारे गए थे, उनके अंदर किसका खून था ये जांच करा लेनी चाहिए। अगर वहाँ ना भेजी जा सके तो कम से कम भारत में संक्रमित 100 पादरियों को तो इसके खून की वैक्सीन जरूर लगा देनी चाहिए, क्योंकि पिछले महीने केरल में 350 पादरी नन बिशप एक प्रोग्राम में शामिल हुए थे। बाद में इनमें से 100 कोरोना पॉजिटिव पाए गए, 2 की मौत तो हो चुकी है, 75 पादरी गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती बताए जा रहे हैं।
और तो और संक्रमित पादरियों में दक्षिण भारत का सबसे बड़ा बिशप धर्मराज रसलम भी शामिल है। Rakhi Sawant से पूछना चाहिए इन पादरियों के शरीर में किसका खून है, क्योंकि ये तो सारे वो पादरी है जो दूसरों को चंगाई सभा में ठीक करने के दावे करते हैं लेकिन खुद को चंगाई ना दे सके। बोल देते अपने लिए भी एक बार हालेलुया, या फिर एक बार राखी से अपने लिए बेली डांस करा लेते, शायद भाग जाता इनका भी कोरोना। ये बेचारे तड़प तड़प कर दम तोड़ रहे हैं। सिर्फ बेली डांस ही नहीं, कभी कहती है मैं अपने कत्थक डांस से पूरी बिल्डिंग हिला दूंगी और जिनको भी कोरोना होगा वो ठीक हो जाएगा। हमारा भारत सरकार से अनुरोध है कि अगर हो सके तो देश के सभी प्राइवेट और सरकारी अस्पतालों में इसका कत्थक डांस ही करा लिया जाए। साथ ही दिल्ली के सुल्तान से भी रिक्वेस्ट है, क्यों वैक्सीन और ऑक्सीजन में उलझा हुआ है, अपने कार्यालय में इसी का मुजरा करा लिया जाए। असल में Rakhi Sawant की असली बीमारी समझिए। दरअसल दिवालिया हो चुकी राखी ने अभी तक कई शादियां की। साल 2009 में Rakhi Sawant ने अपना स्वयंवर रचा, जिसमें एक NRI Ilesh Parjunwala से सगाई की, लेकिन बाद में आपसी मतभेदों के चलते Rakhi Sawant ने इलेश संग अपनी सगाई तोड़ दी और ये तक कहा कि उससे सिर्फ पैसों के लिए शादी करना चाहती थी। तो 2018 में Rakhi Sawant दीपक कलाल से शादी करने वाली थी और इसकी अनाउंसमेंट भी उसने सोशल मीडिया पर की थी। पर दिसंबर 2018 में ही राखी ने फिर दीपक कलाल संग अपनी शादी कैंसिल कर दी और 2019 में बताया कि उन्होंने एक NRI Ritesh से शादी कर ली। सोशल मीडिया पर अपनी शादी की तस्वीरें पोस्ट की, पर कहीं भी उनके पति का चेहरा नजर नहीं आया। फिर दिसंबर 2020 राखी ने कहा कि वह दिवालिया हो चुकी है और उसकी शादी एक ढोंग साबित हो रही है। यानी पैसे के लिए शादी करती है पर पति छोड़कर भाग जाते हैं। लेकिन हद तो तब हो गई जब Rakhi Sawant ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में Tanushree Dutta पर यह आरोप लगा दिया कि Tanushree Dutta ने उसे ड्रग्स देकर उसके साथ कई बार दुष्कर्म किया। लोगों को इस आरोप पर समझ नहीं आया कि वे हंसे या रोए।
बहुत मीटू मीटू हो रहा है, अब मैं चाह रही हूँ कि शीटू हो। तो Rakhi Sawant का बलात्कार रेप बार बार Tanushree Dutta ने किया है।
क्योंकि मुझे लगता है कि मुझे इस, वो कहते हैं ना कि कीचड़ में तुम सुअर के साथ झगड़ा करोगे तो तुम गंदे हो जाओगे, लेकिन सुअर को बहुत मजा आएगा। तो ये फिलॉसफी मैं हमेशा याद रखती हूँ।
हालांकि इस आरोप के बाद Tanushree Dutta ने इंडिया टुडे में अपने इंटरव्यू में राखी की पोल खोलकर रख दी और कहा कि Rakhi Sawant जैसे अनपढ़, गंदे, बेकार, क्लासलेस, चरित्रहीन, डाउन मार्केट लोग मेरे दोस्त होने की बात कहते हैं तो मुझे खराब लगता है। मेरी राखी से मुलाकात सिर्फ 2009 में बस केवल एक बार हुई थी। राखी उसे ईसाई बनाना चाहती थी। उसने मुझसे कहा कि अगर मैंने jesus में यकीन नहीं किया तो मैं नरक में जाऊंगी। जब मैंने उससे स्वर्ग और नरक की जगह पूछी तो बेवकूफ़ के पास कोई जवाब नहीं था। जब Tanushree Dutta ने इसके बक्कल उतारे तो फिर इसने अपना भेद खुल जाने के भय से फटाफट एक माफ़ीनामा वीडियो जारी किया और तनुश्री से माफ़ी मांगी।
ठीक है, अगर तुम तनुश्री कहते हो तो मैं Tanushree Dutta तुमसे माफी मांगती हूँ। मैं सारे झगड़े भूल कर आपसे अपॉलोजी करती हूँ। jesus को बीच में मत लाओ।
हाँ, माफ़ी से याद आया, ये सिर्फ अपने किए की नहीं मांगती, एक वीडियो में चाइना की तरफ से भी माफ़ी मांगती नजर आई, जैसे ये शी जिनपिंग की बड़ी बुआ की छोटी बेटी हो। इस वीडियो में कह रही है जो परमेश्वर ने खाने के लिए कहा है वो खाओ, मैं पूरे चाइना की तरफ से आपसे माफ़ी मांगती हूँ, हमें क्षमा करिए। हालांकि राखी के इस वीडियो पर यूजर्स ने उन्हें ट्रोल किया और यूजर्स ने कहा jesus तुम्हारे फ़ोन में बैठे हैं क्या, यहाँ कौन प्रार्थना करता है। मसलन आप समझ गए होंगे कि नाच कूद बकवास आइटम सॉन्ग के साथ राखी एक क्रिप्टो क्रिश्चियन भी है, यानी एक छिपी हुई ईसाई जो अपने धंधे के साथ धर्मांतरण का धंधा भी चला रही है। असल में क्रिप्टो क्रिश्चियनिटी ईसाई धर्म की एक संस्थागत प्रैक्टिस है। क्रिप्टो क्रिश्चियनिटी के मूल सिद्धांत के अंतर्गत क्रिश्चियन जिस देश में रहते हैं वहाँ वे दिखावे के तौर पर उस देश के बने रहते हैं, जो कि उनका छद्म आवरण होता है, पर वास्तव में अंदर में वे ईसाई होते हैं और निरंतर ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करते रहते हैं। आपने कई अभिनेताओं के गले में jesus को लटके हुए देखा होगा, ये भी इनका प्रचार का एक तरीका है। किसी प्रसिद्ध अभिनेता या अभिनेत्री को पैसे देकर विज्ञापन के लिए व्यक्ति के गले में jesus को लटका देते हैं, ताकि भोले भाले ना समझ लोग समझें कि देखो इतना प्रसिद्ध अभिनेता भी jesus को गले में लटकाए घूम रहा है, तो क्यों ना हम भी लटकाए। ये क्रिप्टो क्रिश्चियन जब तक कम संख्या में होते हैं तब वह उस देश की संस्कृति और रीति रिवाजों को अपनाकर अपना काम करते रहते हैं। आपने भी कुछ समय पहले Rakhi Sawant का बिना पति के ही करवा चौथ मनाने का ढोंग देखा होगा। तो ये लोग दिखावे के लिए ऐसा करते हैं, किंतु जब अधिक संख्या में हो जाते हैं तो उन्हीं देवी देवताओं का अपमान करने लगते हैं। हॉलीवुड की मशहूर फिल्म अगोरा हर हिंदू को देखनी चाहिए। इसमें दिखाया है कि जब क्रिप्टो क्रिश्चियन रोम में संख्या में अधिक हुए तब उन्होंने रोमन देवी देवताओं का अपमान करना शुरू कर दिया और फिर वहाँ की मूल संस्कृति को नष्ट करके पैगन समुदाय को काट डाला और वेटिकन की स्थापना कर दी। खैर, जो भी लोग Rakhi Sawant को अभी भी आइटम गर्ल समझ रहे हो वे ज़रूर जान ले कि आइटम और ड्रामा क्वीन की आड़ में आइटम कैट भी है जो धर्मांतरण का धंधा चला रही है। आप सोचते होंगे इनका पहले कोई धर्म होता होगा, तो समझ लीजिए बॉलीवुड में बैठे 90% लक्कड़ बग्गों का कोई धर्म नहीं होता। इनका सिर्फ एक धर्म है, अय्याशी, ड्रग्स, शराब और शबाब, और इसके लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं।